Hello friends, welcome to our channel crypto with Vishal. Guys, आज के वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले तो रोज की तरह बिटकॉइन के बारे में, लूना के बारे में कुछ अपडेट हैं और इसके अलावा जो हमारा गिव अवे का विनर है वो लेके आएंगे हम लोग। और आज के वीडियो में भी आपको दो कोड मिलेंगे जो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिए हुए फॉर्म में डाल के पार्टिसिपेट कर सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वीक जो है ये स्टार्ट होने वाला है, वो भी मैंने क्यों बोल रहा हूं आपको, ये सब चीज़ों के बारे में वन बाई वन बात करेंगे। सारे अपडेट्स के लिए गाइस आप मेरे टेलीग्राम के चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा। सर्च करके ज्वाइन नहीं करना है अगर आप फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं या टेलीग्राम पे ऐड नहीं है, क्योंकि सेम नाम से स्कैमर के चैनल है, आपके साथ कुछ स्कैम हो सकता है। और अगर आप ऑलरेडी मेरे चैनल टेलीग्राम चैनल पे हैं तो प्लीज ये स्टैट्स से एक बार री चेक कर लीजिएगा, सब्सक्राइबर कितने हैं हमारे, फोटोज, वीडियोस, लिंक, हर पोस्ट पे व्यूज आप देखेंगे नौ दस हज़ार के करीब है, तो थोड़ा सा आपको पता चलेगा। स्कैमर के चैनल पूरा का पूरा स्टैट्स ऑपोजिट होगा, नाम सेम टू सेम होगा और ये यूजर नेम में बस छोटा सा इधर का उधर कुछ होगा और वो आप पकड़ नहीं पाओगे, इसलिए मैं आपको ये चीज पहले से ही बोल रहा हूं। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पे फियर एंड ग्रीड इंडेक्स की, थोड़ा सा बेटर है और ऑब्वियस सी बात है जब वन डिजिट में एक बार फियर एंड ग्रीड ग्रीड आता है इंडेक्स तो थोड़ा सा मार्केट जो है थोड़ा बेटर उसके बाद होता ही होता है। तो अभी हम लोग 14 में एक्सट्रीम फियर में मार्केट करीब ढाई परसेंट का यहाँ पे अप है और ऑल्ट कॉइन्स अगर आप देखेंगे तो ग्रीन कलर में दिखाई दे रहे हैं। वो जो रेड कलर का ब्लीड हो रहा था, ब्लीडिंग हो रहा था, वो फिलहाल के लिए यहाँ पे बंद हो गया अभी के लिए। पर बहुत नीचे के बाद हम लोग ऊपर आए हैं तो कुछ बहुत ज्यादा ऐसा नहीं है कि मार्केट बहुत यहाँ पे अप हो गया हुआ है। बिटकॉइन के बारे में गाइस अगर बात करेंगे तो बिटकॉइन का करंट प्राइस है यहाँ पे <clears throat> थर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड, उनतीस हजार का जो लेवल था उसको फिलहाल हम लोग यहाँ पे पीछे छोड़ के आए हैं। अगर आप इमीडिएट सपोर्ट की बात करो तो ये दो को मैं अभी फिलहाल यहाँ पे हटा भी दे रहा हूँ क्योंकि अब ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रही नहीं है जोन, इसको हम कंसीडर भी नहीं करेंगे। तो अब ये खुला मैदान है एक। सपोर्ट के बारे में अगर आप बात करते हैं तो उनतीस हज़ार पे एक सपोर्ट है हमारे पास और इधर ये देखेंगे तो ऊपर खाली है। इनफैक्ट ये वाला भी जो लाइन है ना, इसको भी मैं थोड़ा सा नीचे एक बार कर देता हूँ, ये वाले लाइन को ना, कि जिससे हमें थोड़ा सा ध्यान रहे कि हमें अभी क्या करना है। तो इसको मैं अभी के लिए कंसीडर करता हूँ, यानी कि अट्ठाईस हज़ार आठ सौ दस अभी हमारा यहाँ पे सपोर्ट है और रेजिस्टेंस हमारे पास अगला जो रेजिस्टेंस है वो है चौंतीस हज़ार दो सौ पे, जो एक बार टूटना ज़रूरी है। उसके बाद हम लोग आगे की बात यहाँ पे करेंगे। यहाँ से अगर आप देखें तो मार्केट बहुत अच्छा दिख रहा है क्योंकि दो हमारे फोर डे में अगर बात करें तो दो ग्रीन कैंडल हमारे यहाँ पे बने और इसमें तो एक स्पाइक भी अच्छा खासा आया था, इकतीस हज़ार, साढ़े इकतीस हज़ार पे ये करीब हमारा जो कैंडल था वो यहाँ पे लेके गया था। तो क्या मार्केट यहाँ से रिकवर हो गया है या नहीं हुआ है, इन सब चीज़ों का आंसर हमें अगले दो दिन में अच्छे से जो है मिलेगा। क्यों?
और ये वीक बहुत ज़्यादा क्रिटिकल है। क्यों है वो मैं आपको जब वीकली चार्ट पे लेके चलूंगा तो पता चलेगा, क्योंकि बिटकॉइन ने यहाँ पे एक ऐसी हिस्ट्री बनाई है जो हम चाहेंगे ज़िंदगी में दोबारा ना बने। क्या हिस्ट्री है? एक, दो, वीकली चार्ट में हूं मैं, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठवां। तो सात कैंडल पहली बार बिटकॉइन की ग्रीन बनी, और सॉरी रेड बनी है, ग्रीन बन जाती तो बात ही क्या थी, रेड बनी है हिस्ट्री में बिटकॉइन की। धीरे धीरे ये कैंडल बढ़ती जा रही है। ये वीक इसलिए हमारे लिए इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि अगर ये वीक में हमारी रेड कैंडल बनी तो फिर हम लोग बहुत नीचे मार्केट में यहाँ पे जाने वाले हैं। ऑलरेडी मार्केट बहुत क्रिटिकल फेज में है और अगर ये वाली कैंडल बनती है तो फिर हम लोग सीधा इधर, ये जो हमारा एक हमें उम्मीद जागी है कि ये छब्बीस हज़ार छः सौ वाला लोएस्ट लेवल होगा, तो वो भी फिर हमारे लिए नहीं रहेगा, हम उसके भी नीचे आ जाएंगे। वही जो चौबीस हज़ार की बात हो रही थी वहां तक हम लोग आ सकते हैं। आज का दिन इंपॉर्टेंट है क्योंकि मंडे है, किस हिसाब से मार्केट रिएक्ट करेगा वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि अभी तक अगर मैं बात करूं तो मार्केट पॉजिटिव है। क्यों पॉजिटिव है? क्योंकि यूएस का मार्केट ओपन हुआ नहीं है, फ्यूचर अभी भी खराब ही दिख रहा है यहाँ पे अगर मैं यूएस के मार्केट की बात करता हूं तो। सेंसेक्स के बारे में बात करें तो सेंसेक्स हमें अभी एक परसेंट का यहाँ पे अप लग रहा है, पर सेंसेक्स का क्रिप्टो से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस नहीं होता है, पर हाँ ग्लोबल मार्केट से ज़रूर इन्फ्लुएंस होता है। अगर हम लोग यहाँ पे आते हैं तो बात करें तो अगर मैं स्पेशली चाइना में फ़िलहाल अभी इशू हुआ है और वो ये था कि अप्रैल का उनका डेटा ख़राब आया था कोविड की वजह से, इसलिए वहाँ के जो स्टॉक्स हैं थोड़े से डाउन है यहाँ पे। फ्यूचर के बारे में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो सारा फिलहाल रेड है। अब इवनिंग का यूएस का मार्केट इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। दो दिन इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, मंडे का दिन क्योंकि मार्केट ओपन होता है और ट्यूसडे को काफ़ी चीज़ें स्टेबल होती हैं, तो ये ट्यूसडे तक काफ़ी कुछ जो है समझ में आता है। तो एक बार इवनिंग का देखेंगे कैसे मार्केट यहाँ पे चलता है, रिएक्ट करता है, तो काफ़ी कुछ समझ में आएगा। सपोर्ट हमारे लिए बस ये है खाली, जो अगर ब्रेक होता है हमारा डे में और इसके नीचे की अगर कैंडल बनती है तो कंफर्म है कि हम लोग ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी टू थाउजेंड की रेंज में यहाँ पे जा रहे हैं। अगर ये कैंडल हमारी इसके नीचे एक भी कैंडल हमारी क्लोज होती है तो इसका फिलहाल के लिए ध्यान रखना है यहाँ पे। तो फिलहाल बिटकॉइन के बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ें मुझे बतानी थी वो ये है, एक बार मार्केट जब ओपन होगा तब काफ़ी कुछ जो है क्लियर यहाँ पे इवनिंग में चीज़ें हमारे लिए होने वाली। अब बात करते हैं गाइज लूना के बारे में, थोड़ी सी अच्छी चीज़ें भी हैं। तो लूना के बारे में बात करें तो अभी एक एरिया है, मैं यहाँ पे वन आवर चार्ट में हूँ तो एक एरिया है फिलहाल ये इसके अंदर चल रहा है और करंट प्राइस है यहाँ पे three time zero two four two five seven. ऐसे लग रहा है जैसे किसी मीम कॉइन के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं प्राइस को देख के।
एक चीज़ याद आ गई मुझे लूना के बारे में चलने से पहले। तो गाइस जो लूना का हैंडल है ऑफिशियल, उन्होंने एक ट्वीट भी डाला है क्योंकि ट्विटर पे इस समय बहुत सारे लूना के हैंडल बन गए हैं और वहाँ से कुछ भी न्यूज़ आ रही है। कुछ कोई बता रहा है आठ घंटे में बड़ा अपडेट आना है, कोई कुछ बता रहा है। तो जो इनका ऑफिशियल हैंडल है उसने बोला है कि यार सिर्फ एक ही ट्विटर अकाउंट है जिस पे ऑफिशियल जो अपडेट्स हैं इनके आने वाले हैं, इसके अलावा कहीं पे भी आता है तो वो स्कैम्स होगा। इस चीज़ के बारे में थोड़ा सा ध्यान जो आप यहाँ पे रखना। एक चीज़ गाइस इंटरेस्टिंग थी, कल मैंने एक वीडियो शेयर किया था यहाँ पे गेंडर कॉइन का। कॉइन बेसिकली अभी आया नहीं है, ये आने वाला है, तो इसका प्रमोशन जो है ये फिलहाल चल रहा है। तो कल एक वीडियो भी देखा था मैंने राहुल देव का, जो प्रमोट कर रहे थे। खैर वेबसाइट से मुझे कुछ ज़्यादा समझ में आया नहीं गेंडर कॉइन के बारे में। कुछ लोगों के कमेंट थे यार आप बताओ क्या है, बाय करें। तो गाइस फिलहाल बाय नहीं करना इसको, कुछ मुझे भी ज़्यादा डिटेल में पता नहीं है इसका, एक बार थोड़ा रिसर्च करते हैं फिर हम लोग इस पर आएंगे। तो अभी के लिए सोशल मीडिया हैंडल ज्वाइन करके अपडेट देखना चाहे तो देख सकते हो, क्योंकि काफ़ी कुछ कर रहे हैं, बैनर वैनर ला रहे हैं, वीडियोस ला रहे हैं, तो वो देख सकते हो, पर अभी बाय बाय हमें इसको नहीं करना है फिलहाल के लिए। तो लूना के बारे में चलते हैं। इस लूना के बारे में अच्छी चीज़ फिलहाल के लिए क्या हो रही है, बहुत पॉजिटिव चीज़ है वो, कम्युनिटी अब सपोर्ट में आ रही है। आइडियली ये कम्युनिटी को पहले भी सपोर्ट कर सकती थी, पर वो हमारी बार बार बात हुई है कि लूना का जो ये डाउनफॉल हुआ है ये बच सकता था। ऐसा नहीं है कि ये चार पाँच दिन में जो क्रैश हो गया इसको रोका नहीं जा सकता था, पर कम्युनिटी सपोर्ट मिला नहीं। अब वो क्यों नहीं मिला इसके पीछे के बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं, पर हम उस रीजंस में नहीं फंसेंगे, वो बहुत बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अभी फ़ायदा, अभी एक अच्छी चीज़ खाली यहाँ पे ये हो रही है कि थोड़ा पॉजिटिव कन्वर्सेशन हो रहा है यहाँ पे। वो चाहे मैं जो बाइनेंस के सीईओ हैं सीजर उनके बारे में बात करूँ, पॉलीगॉन के जो हैं उनके बारे में बात करूँ, इवन विटैलिक की तरफ से अपडेट्स आ रहे हैं कुछ, ऐसा नहीं है कि वो डायरेक्टली सपोर्ट के बारे में बात कर दें, पर हाँ एटलीस्ट चीज़ें जो हैं यहाँ पे बोली जा रही हैं, तो वो लूना के लिए, टेरा के लिए यहाँ पे बहुत बढ़िया है। मुझे नहीं पता आप लोगों में से कितने लोग मार्केट में पहले हैं, ट्वेंटी में जो टू ज़ीरो टू ज़ीरो में सुशी के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ था, पर वहाँ पे जो एफ टी एक्स के फाउंडर है सैम, उन्होंने उसको पूरे का पूरा उठाया था और एक नेक्स्ट लेवल तक लेके गए थे। तो इसी तरीके का अगर इस बार भी कुछ होता, कुछ कम्युनिटी सपोर्ट बड़ा मिलता, तो डेफिनेटली लूना जो है यहाँ से जो है वापस आता। और ये मैं इसलिए भी बोल रहा हूँ क्योंकि ऐसा नहीं है कि लूना का प्रोजेक्ट अगर लूना का क्रैश होता है या अभी भी एक एक, एक परसेंट, दो परसेंट या पॉइंट वन परसेंट जो भी उम्मीद लूना से बची है वो भी अभी है, एटलीस्ट एक हल्की सी होप है कि शायद रिकवर करे। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि लूना दोबारा सौ डॉलर पे चला जाएगा, डेढ़ सौ पे चला जाएगा, जितना भी है, पर यहाँ से थोड़ा बहुत भी अगर एक दो जीरो भी इस पे कम होते हैं, लोग थोड़ा सा अपना जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे निकाल सकते हैं। अब ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बात लूना की नहीं है खाली, अभी बात यहाँ पे क्रिप्टो कम्युनिटी की है, क्योंकि इससे एक लोगों के दिमाग में डाउट जरूर आया है क्रिप्टो के बारे में कि यार कल को बिटकॉइन के साथ ऐसा हो गया तो क्या होगा। नहीं होगा बिटकॉइन के साथ, क्योंकि वो पूरे का पूरा प्रोसेस अलग है। जो टेरा का जो यूएसटी का इशू हुआ था उसकी एल्गोरिथमिक इशू था, वो दोनों अलग अलग चीज़ है, लेकिन एक दिमाग में एक डर आ जाता है, वो डर बड़ा खतरनाक होता है। तो उस डर को बाकी जो कम्युनिटी के लोग हैं, कम्युनिटी के लोग इन द सेंस जो बड़े बड़े जो एक्सचेंजेस वाले हैं या जो बड़े इन्फ्लुएंसर हैं, कॉइन्स जो लेके आए हैं, प्रोडक्ट लेके आए हैं, वो अगर यहाँ पे थोड़ा लूना को सपोर्ट करें तो काफ़ी कुछ बदल सकता है। जब लूना का ये क्रैश हुआ था, मैंने तब भी आपको ये चीज़ बोली थी कि इसको बचाया जा सकता है, लेकिन जो बड़े एक्सचेंजेस हैं, जो क्रिएटर्स हैं, जो इन्फ्लुएंसर हैं, उनको आना पड़ेगा यहाँ पे और वो आके यहाँ पे कुछ कर सकते हैं। जैसे कि एलन मस्क थे, विटैलिक थे, इवन जो एडा के जो भी उनका इशू है, भले यहाँ पे do coin के साथ, पर अगर वो वहाँ पे आते, चार्ली हॉकिंसन वो आते, तो काफ़ी कुछ जो था चीज़ें यहाँ पे बदल सकती। पर चलिए देर से ही सही, पर काफ़ी लोगों का अब कन्वर्सेशन स्टार्ट हो रहा है, सपोर्ट के बारे में बात हो रही है, तो वो फिलहाल के लिए एक पॉजिटिव चीज़ है यहाँ पे अगर हम अभी के हिसाब से देखते हैं तो लूना के लिए। इसके अलावा और हाँ, ये अपडेट मुझे कवर करना था पर ये ऑलरेडी हो ही गया, मैं इसको बहुत डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, पर हाँ एटलीस्ट टेरा के जो प्रोजेक्ट्स हैं उसको सपोर्ट के लिए जो पॉलीगन की टीम है वो आगे आई है कि यार अगर आपको चाहिए तो हम रिसोर्सेज भी आपको देंगे, जो प्रोजेक्ट्स उस पर चल रहे हैं उसको सपोर्ट हम करवा के आपको दे सकते हैं अगर आपको इस चीज़ की ज़रूरत है तो। तो गाइज़ फिलहाल के लिए मार्केट के बारे में जो अपडेट है वो यही चल रहा है। इसके अलावा कुछ और ऐसी चीज़ें हैं नहीं जो हम अभी के लिए यहाँ पे कवर करें। अब इसके बाद क्विकली चलते हैं एक बार और जो गिव अवे का विनर है वो हम लोग लेके आते हैं। और अभी मेरे ख्याल से काफ़ी लोगों को क्लियर हो गया होगा पूरा गिव अवे का प्रोसेस, और आज एंट्री भी ज़्यादा आई है, करीब करीब साढ़े चार पौने पाँच सौ एंट्रीज आई थी, इसमें से जो वैलिड एंट्री है वो टोटल थ्री नाइन्टी सिक्स है। तो एक बार चलते हैं हम यहाँ पे थ्री नाइन्टी सिक्स। कई बार ना यार मेरा गड़बड़ हो जाता है थोड़ा सा, तो प्लीज़ इग्नोर कर दिया करो। नंबर मैं कुछ देख लेता हूँ और आंसर मैं कुछ बता देता हूँ यहाँ पे। फोर्टी नाइन, अभी मैं ध्यान से जाऊँगा, फोर्टी नाइन थोड़ा सा नीचे आते हैं तो फोर्टी नाइन पे है यहाँ पे चिराग जी। कांग्रेस चिराग भाई, तो आपका जो आईडी है कॉइन क्रेट का वो है फाइव एट फाइव सिक्स। तो भाई चिराग भाई अगले चौबीस घंटे में आपको आपके कॉइन क्रेट के वॉलेट पे थाउजेंड I N R मिल जाएंगे। उससे जो करना है करिए, कुछ बाय करना है करिए, नहीं करना मत करिए, आपका मन है अच्छा रहेगा। अगर एक गिव अवे में कुछ मिल रहा है यार तो उसको इन्वेस्ट कर लो किसी अच्छे कॉइन में, हज़ार का हो सकता है चार पाँच हज़ार बना दें अगर सही टाइम, क्योंकि मार्केट ऑलरेडी डाउन है। जब भी मार्केट अप जाएगा, वो एक महीना हो, दो महीना हो, छः महीना हो, तो आपको जो रिटर्न है वो अच्छा वहाँ पे दे के जा सकता है। अच्छे कॉइन में इन्वेस्ट करिएगा यार, फालतू वाले कॉइन में इन्वेस्ट एटलीस्ट मत करिएगा। तो ये था गाइस हमारा आज का वीडियो, पसंद आया आपको इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सारे अपडेट्स के लिए टेलीग्राम का चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you friends.